नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. विश्वव्यापी कोरोना काल महामारी में पूरी दुनिया कोरोना की वैक्सीन बनने के आशा और इंतजार में उम्मीद लगाए बैठी हुई है। दुनिया के किसी भी देश ने या वैक्सीन बनाने वाली कंपनी ने यह दावा नहीं किया है कि वो कब तक कोरोना की वैक्सीन बनाकर बाजार में लॉन्च कर पाएंगी। लेकिन भारत में आईसीएमआर यानी भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद ने एक तारीख दे दी कि 15 अगस्त तक भारत में वैक्सीन आ जाएगी। कोरोना से निजात पाने के लिए विश्व के कई देशों में इसके वैक्सीन बनाने पर काम चल रहा है। कई देश इस काम में काफी आगे पहुंचे भी हैं। चीन की सिनोवैक बायोटेक ने corona vaccine का phase three trial regulatory approval लेने के बाद ब्राजील में शुरू कर दिया है। अब तक कुल तीन वैक्सीन कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो ट्रायल के तीसरे या उसके आगे के फेज में पहुंचे हैं, लेकिन इसके बाद भी यह कंपनियां एक तारीख देने से बच रही हैं। आईसीएमआर के महानिदेशक बलराम भार्गव का विभागीय पत्र जो वैक्सीन के ट्रायल से जुड़े हैं, उन 12 संस्थानों अस्पतालों के प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर को लिखा गया। यह पत्र मीडिया में लीक हो गया। इसमें लिखा है, भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद यानी आईसीएमआर ने भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड से साझेदारी की है ताकि स्वदेशी टीके के क्लीनिकल ट्रायल में तेजी लाई जा सके। भारत के द्वारा यह पहला देसी वैक्सीन विकसित किया जा रहा है। यह उच्च प्राथमिक वाला प्रोजेक्ट है जिसको सरकार में सर्वोच्च स्तर पर निगरानी की जा रही है। यह वैक्सीन सार्स कोव टू के स्ट्रेन से ली गई है जिसे आईसीएमआर और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी ने अलग किया है। यह संस्थान भारत बायोटेक से मिलकर इसके प्री क्लिनिकल और क्लीनिकल ट्रायल पर काम कर रहा है। उम्मीद की जाती है कि वैक्सीन के सभी ट्रायल पूरे हो जाने के बाद 15 अगस्त तक इसे लॉन्च कर दिया जाएगा। भारत बायोटेक इस लक्ष्य को हासिल करने के लिए पूरी तेजी से काम कर रहा है, लेकिन अंतिम नतीजा इस बात पर निर्भर करेगा कि इस प्रोजेक्ट के तहत होने वाले ट्रायल में शामिल होने वाले संस्थान कितना सहयोग करते हैं। आप सभी को क्लीनिकल ट्रायल के लिए चुना गया है। लोक स्वास्थ्य के हितों को देखते हुए आप सभी को सख्ती से सख्ती से सलाह दी जाती है कि हर तरह की मंजूरी में तेजी लाएं ताकि ट्रायल शुरू हो सके। यह सुनिश्चित करें कि 7 जुलाई से पहले ट्रायल के लिए इच्छुक लोगों का पंजीकरण हो जाए। साथ ही इस पत्र में खास बात भी लिखी है कि कृपया नोट करें, जो सहयोग नहीं करेगा उसे गंभीरता से लिया जाएगा। उनके इस दावे पर एक्सपर्ट्स ने इसलिए सवाल उठाने शुरू कर दिए कि क्लीनिकल ट्रायल के पहले फेज में भी नहीं पहुंचे इस वैक्सीन को लेकर 15 अगस्त तक लॉन्च करने की बात कैसे कह दी गई। एक्सपर्ट्स का कहना है कि किसी भी वैक्सीन को लॉन्च करने में तकरीबन 2 साल का समय लग जाता है। अगर बहुत तेजी से भी काम हुआ तो भी 1 से 1.5 साल लगना तय है।
आईसीएमआर के इस पत्र पर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। स्वास्थ्य विशेषज्ञ और इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ बायोएथिक्स के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर अनंत भान आईसीएमआर की योजना पर हैरानी जताते हुए सवाल खड़ा करते हैं। वो कहते हैं, अगर इस वैक्सीन ने अभी तक preclinical trial development stage को पूरा नहीं किया है तो यह वैक्सीन बाजार में 15 अगस्त तक कैसे लॉन्च की जा सकती है? क्या एक महीने से भी कम वक्त में वैक्सीन से जुड़े टेस्ट पूरे किए जा सकते हैं? वो और सवाल करते हैं और पूछते हैं कि वैक्सीन के क्लीनिकल ट्रायल के लिए जिन संस्थानों को चुना गया था उनका आधार क्या था? क्या ये अस्पताल इन टेस्टों के लिए उपयुक्त हैं और किस लिस्ट में से उन 12 संस्थानों को चुना गया? इन अस्पतालों को आईसीएमआर ने चुना या भारत बायोटेक कंपनी ने? हालांकि अभी तक इसका जवाब नहीं मिला है। आपको बता दें कि ट्रायल के 12 संस्थानों में से कई में ट्रायल की प्रक्रिया 7 जुलाई से तो नहीं, लेकिन 9 जुलाई से शुरू हुई है। वहीं कुछ हेल्थ एक्सपर्ट्स का यह भी कहना है कि कोरोना की वैक्सीन बनाने में जल्दबाजी इसलिए भी है क्योंकि अभी भारत में कोरोना का फैलाव कम्युनिटी ट्रांसफर में नहीं गया है। स्थितियां फिलहाल नियंत्रण में है, लेकिन अगर समय पर वैक्सीन नहीं आ पाई तो इतनी बड़ी आबादी वाले देश में परिस्थितियां ज्यादा दिनों तक नियंत्रण में नहीं रह पाएंगी। और जिस तरह से कोरोना का संक्रमण लगातार बढ़ता जा रहा है उसके लिए एक ठोस कदम उठाने की जरूरत है। शायद इसलिए आईसीएमआर वैक्सीन बनाने की पुरानी परंपरा जिसमें सालों लग जाते हैं उससे हटकर अलग रास्ता अपना रही है। भारत में कोरोना की वैक्सीन बनाने की कोशिश में क्लीनिकल ट्रायल के लिए जिन 12 संस्थानों को चुना गया है उसमें पटना का एम्स भी शामिल है। हेल्थ एक्सपर्ट्स बताते हैं कि सामान्य तौर पर एक वैक्सीन को बनाने में सुरक्षा के दृष्टि से जिन प्रक्रियाओं से गुजरना होता है उसमें सालों लग जाते हैं। अगर बहुत तेजी से काम होगा तब भी कम से कम डेढ़ साल तो लग ही जाएंगे। ज्यादातर एक्सपर्ट्स की राय में 2021 के मध्य तक कोविड 19 का वैक्सीन बन पाएगा। अब जरा यह जान लेते हैं कि कोरोना की वैक्सीन बनाने के लिए भारत में जो क्लीनिकल ट्रायल होने जा रहा है वो क्या होता है। क्लीनिकल ट्रायल जिसे ऐसे शोध या अध्ययन को कहते हैं जिनका उद्देश्य यह पता लगाना होता है कि कोई चिकित्सकीय प्रणाली, दवा या कोई चिकित्सकीय उपकरण मनुष्य के लिए सुरक्षित और प्रभावी है या नहीं। इसमें निश्चित संख्या में वॉलंटियर्स को उनकी सहमति से ट्रायल के लिए तय किया जाता है। फिर उनके शरीर की जांच कर उन्हें बिना नुकसान पहुंचाए उनके अंदर बनाई गई वैक्सीन डाली जाती है। वैक्सीन में उसी बीमारी के कमजोर वायरस का इस्तेमाल होता है जो संक्रमण ना कर सके। फिर अलग-अलग चरणों में यह देखा जाता है कि वैक्सीन बीमारी से लड़ने में प्रतिरोधी क्षमता विकसित कर पा रही है कि नहीं। जब शरीर प्रतिरोधी क्षमता विकसित कर लेती है तो शरीर का रक्षा तंत्र इस वायरस या बैक्टीरिया को पहचान लेता है और शरीर इससे लड़ना सीख जाता है। इसके बाद अगर इंसान असल में उस वायरस या बैक्टीरिया के चपेट में आता है तो उसके शरीर के अंदर मौजूद रक्षा तंत्र को जानकारी होती है कि वो संक्रमण से कैसे निपटे।
लेकिन आपको बता दूं कि किसी दवा का क्लीनिकल ट्रायल यह इतना आसान भी नहीं होता, क्योंकि किसी को यह मालूम नहीं होता कि दवा कैसा प्रभाव छोड़ेगी। इसमें जान जाने तक का खतरा रहता है। हालांकि किसी दवा या वैक्सीन का मनुष्यों पर क्लीनिकल ट्रायल शुरू करने से पहले उसे पशुओं पर ट्रायल किया जाता है, परंतु जरूरी नहीं कि पशुओं पर सफल ट्रायल मनुष्यों पर भी सफल हो। इस तरह पूरी प्रक्रिया और उसके अध्ययन में लगभग दो साल आराम से लग जाते हैं। हेल्थ विशेषज्ञों की बातों और अब तक के वैक्सीन बनाने के इतिहास को भी देखें तो यह कहना गलत नहीं होगा कि 15 अगस्त तक भारत में कोरोना की वैक्सीन बन पाना काफी मुश्किल है। स्वास्थ्य विशेषज्ञ साफ तौर पे कह रहे हैं कि कोविड 19 की वैक्सीन अगर बहुत जल्दी भी आई तो दिसंबर या फिर अगले साल के शुरुआत में ही आ पाएगी। अब देखना होगा कि आईसीएमआर के दावे के मुताबिक 15 अगस्त तक भारत कोरोना की वैक्सीन बना कोरोना से आजाद हो पाएगा या हेल्थ एक्सपर्ट्स के अनुसार दिसंबर या अगले साल तक वैक्सीन लॉन्च कर पाएगा। फिलहाल जब तक वैक्सीन नहीं बनती तब तक अपनी सुरक्षा स्वयं करें, मास्क पहनें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और साबुन से हाथ धोते रहें। खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।